नमस्कार दोस्तों, हम एक बार फिर से हाजर हैं, एक और कमाल के explanation के साथ। इस मूवी में हमें एक ऐसा आदमी दिखाया गया है, जिसके दिमाग में हमेशा सक्स की बाते चलती रहती हैं। एक बार इस आदमी के घर में उसकी बहन रहने के लिए आती हैं। और फिर उन दोनों के बीच में क्या-क्या होता है? ये हम इस explanation वीडियो में जानेंगे. मूवी के शुरू में हम ब्रेंडन नाम के एक आदमी को देखते हैं. ब्रेंडन की शादी नहीं हुई है और वो एक बैचलर है और वह निव यॉर्क में रहता है. हम देखते हैं कि ब्रेंडन हमेशा सेक्स की बाते सोचता रहता है. ब्रेंडन के दिमाग में हमेशा गंदी बाते चलती रहती है और अपनी इसी सोच के कारण वो कई बार अपने घर में प्रोस्टिट लड़कियों को भी बुलाता है. इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रेंडन अपने घर से ओफिस जा रहा होता है और वो एक मेट्रो में है उसी वक्त उसे एक खुबसूरत लड़की दिखती है ब्रेंडन जब उस लड़की को देखता है तो उससे रहा नहीं जाता है और वह उसे घूने लगता है ब्रेंडन के इस तरह घूने से उस लड़की को अच्छा नहीं लगता है जैसे ही ट्रेन रुपती है वो लड़की ट्रेन से बाहर निकल जाती है इसके बाद ब्रेंडन भी उसके पीछे जाता है लेकिन ब्रेंडन उसे नहीं ढून पाता है क्योंकि वहां पर बहुत भीर थी और वो लाकर पानी निकालता है। यह देखकर हमें पता चलता है कि Brandon कैसा आदमी है और उसके दिमाग में क्या कुछ चलता रहता है। यहीं पर हम देखते हैं कि Brandon ने अपने ओफिस के लेप्टॉप में भी काफी ज्यादा पोन वीडियो का कलेक्शन रखा हुआ है। ब्रेंडन के बॉस का नाम देविड है और हो उसका अच्छा दोस्त भी है। अपने काम को खत्म करने के बाद ब्रेंडन और डेविड दोनों क्लब में जाते हैं। यहाँ पर डेविट को एक लड़की पसंद आती है, लेकिन वो लड़की ब्रेंडन को पसंद करती है, जब ब्रेंडन क्लप से निकलता है, तो वो लड़की उसे लिफ्ट देती है, इसके बाद ये दोनों साइड में जाकर टपा टप करते हैं, इसके बाद ब्रेंडन अपने बहन है जिसका नाम सीसी है सीसी ब्रेंडन को काफी दिनों से कॉल कर रही थी लेकिन ब्रेंडन उसे कोई भी जवाब नहीं दे रहा था ब्रेंडन के घर की एक चाबी सीसी के पास भी होती है इसलिए वो सीधे इस घर में अंदर आ जाती है यहां पर हमें पता चलता है कि सीसी एक सिंगर है और उसे New York में काम मिला है, जिस वजह से वो Brandon से request करती है, कि वो उसे इस घर में रहने दे, CC के boyfriend ने उसे धोखा दिया है, और CC ने उसके साथ break up कर लिया है, CC पहले तो अपने boyfriend के साथ रहने वाली थी, लेकिन अपने break up के बाद, अब वो Brandon के साथ रहने वाली है, जब Brandon को CC के break up के बारे में पता चलता है, तब Brandon उसे इस घर में रहने की इजाज़त दे देता है, अगले दिन हम देखते हैं, CC ब्रेंडन को अपना गाना सुनाने के लिए क्लब में invite करती है, ब्रेंडन उससे वादा करता है, अगर उसका काम जल्दी खत्म हो जाए, तो हो उसका शो देखने आएगा, इसके बाद Brandon अपने office जाता है, वहाँ उसे पता चलता है कि सारे computer में virus आ गया है, जिसकी वजह से सारे computers को repair के लिए भेजना होगा, डेविड ब्रेंडन के पास आता है, और उससे पूछता है कि आज रात की तुम्हारी क्या planning है, ब्रेंडन डे CC के शो के लिए निकल जाते हैं, जब ये लोग वहाँ पहुचते हैं, तो ये देखते हैं कि CC गाना गा रही है, CC का गाना सुनकर ब्रेंडन emotional हो जाता है, लेकिन डेविड को ये गाना बहुत पसंद आता है, वो वहाँ पर CC की तारीफ करता है, और ब्रेंडन से कहता है कि तुम्हारी बहन बहुत अच्छा गाना गाती है, फिर देविड CC से मिलता है, और ये दोनों आपस में बाते करने लगते हैं, देविड धीरे धीरे उससे फ्लर्ट करने लगता है, देविड की इन बातों से CC भी उससे इंप्रेस हो जाती है, जब देविड और CC को उन दोनों को ऐसे देखकर ब्रेंडन को काफी बुरा लगता है, और वो काफी अनकमफर्टेबल फील करता है, इसके बाद ये तीनों घर पहुँचते हैं, यहाँ पर डेविड और CC ब्रेंडन के रूम में जाकर तपा टप करने लगते हैं, ब्रेंडन उन दोनों की बाहर निकल जाता है, और जोगिंग के लिए चला जाता है, रात को जब वो अपने घर आता है, तब वो देखता है कि उसके बैड की हालत बहुत खराब हो चुकी है, और वो अपनी बेडशीट को चेंज करके सोजाता है, थोड़ी देर बाद CC ब्रेंडन के बेडरूम में आती है, और उसके साथ सोजाती है, लेकिन ग्रेंडन उससे बहुत कुस्सा होता है, और अचानक उठकर वो चिलाने लगता है, और CC को अपने रूम से बाहर निकाल देता है, अगले दिन ऑफिस में डेविड ग्रेंडन को अपने केबिन में बुलाता है, डेविड उसे कहत और इसके बाद वो दोनों डेट पर जाते हैं। ब्रेंडन और उसके बीच में काफी सारी बाते होती हैं और ये दोनों एक दूसरे के साथ काफी खुश होते हैं। जोर-जोर से हिला रहा होता है। सीसी ब्रेंडन को रंगे हाथ पकड़ लेती हैं और उसे ऐसा करता देख वो जल्दी से बाथरूम से बाहर आ जाती है। ये देखकर ब्रेंडन को सीसी पर बहुत गुस्सा आता है और वो सीसी पर चिल्लाने लगता है। इसके बाद गुस्स प्रेंडन अपने आपको बाथ रूम में बंद कर लेता है। वहीं पर बाहर CC देखती है कि ब्रेंडन के लैप टॉप में पोन साइट खुली हुई है। ये देखकर CC समझ जाती है कि ब्रेंडन के सिर पर 6 का भूत सवार है और हो सकता है कि वो CC की भी केनी छेनी बना दे। इ अगले दिन वो अपने ओफिस में जाता है, जहां वो मैरीन को किस करता है, और उसे अपने साथ एक होटल में लेकर जाता है, यहां पर दोनों जमकर टपा टप करते हैं, लेकिन ब्रेंडन मैरीन को खुश नहीं कर पाता है, क्योंकि ब्रेंडन के दिमाग में बहुत सारी बात चल रही थी और वो बहुत दिस्टर्ग था. इसके बाद मेरीन वहां से चली जाती हैं. मेरीन के वहां से जाने के बाद ب騰ेंडन एक प्रोस्टिट्यूट लड़की को वहां बुलाता है और उसके साथ कपा टप करता है. इसके बाद ब्रेंडन अपने घर वापस आता है और वो अपने घर में बैठ कर टीवी देख रहा होता है, उसी वक्त सीसी उसके पास आती है, सीसी उसे डेविट के बारे में बताने लगती है, ब्रेंडन यहां सीसी को समझाता है और कहता है कि तुम डेविट से दूर रहना, ब्रेंडन कहता है कि डेविट एक सेटल आदमी है औ तुम्हारे अलावा मेरा कोई नहीं है। इसके बाद ब्रेंडन उसे बुरा भला करता है और वहां से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रेंडन एक बार में एक लड़की के साथ फ्लर्ट कर रहा है लेकिन उसी वक्त वहां उस लड़की का बॉइफरेंड आ जाता है। उसके बाहर आने के बाद ब्रेंडन के पास सीसी का वोइस मैसेज आता है जिसमें सीसी बहुत रो रही थी और वो ब्रेंडन से माफी मांग रही थी और उसे कॉल बैक करने के लिए कह रही थी। लेकिन train अचानक बीच में ही रुप जाती है इसके बाद वो train से बाहर आता है पूछने पर उसे पता चलता है कि आगे किसी ने सुसाइट कर लिया है ये सुनकर उसे अचानक से CC की बहुत फिक्र होती है इसके बाद वो CC को कॉल लगाने लगता है लेकिन सीसी उसका कौल नहीं उठा रही थी इसके बाद वो दौरते हुए अपने घर आता है घर आकर वो देखता है कि सीसी ने सुसाइट करने की कोशिश की है और उसने अपनी नस काट ली है नस काटने की वज़ह से उसका बहुत सारा खून बह चुका है इसके बाद वो उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाता है और सीसी की जान बच चाती है। जब सीसी को होश आता है तब ब्रेंडन उसे देख कर बहुत खुश होता है। इसके बाद ब्रेंडन हॉस्पिटल से बाहर निकलता है और रोड पर धीरे धीरे चलने लगता है और उसी वक्त वहां बारिश होने लगती है। ब्रेंडन रास्ते में बैठ कर जोर जोर से रोने लगता है तब उसे ये अहसास होता है कि वो अपनी जिन्दगी कितने गलत तरीके से जी रहा था और आखिर में वो अपनी सारी गलतियों को सुधारने का फैसला लेता है। ब्रेंडन उस पर ध्यान नहीं देता है जिससे हमें ये पता चलता है कि ब्रेंडन अप सुधर चुका है और यही पर इस मूवी का एंड हो जाता है।